आज हम रात के बचे हुए चावल से बहुत ही अच्छा सा snacks बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं रात में मेरे यहाँ थोड़ा चावल बच गया था, तो हमने सोचा कि इसकी कोई रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो इसे हम सबसे पहले कप से मेज़र कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये दो कप है और दो कप चावल के लिए जो है हम इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे जिससे बहुत ही अच्छा बनेगा। तो हम मिक्सी जार में इसे थोड़ा सा डाल देते हैं, आधा डाल देते हैं। और फिर यहाँ पे हम ले रहे हैं एक कप बेसन। तो दो कप चावल है, पके हुए चावल, और एक कप बेसन लेंगे। तो जार हमारा छोटा है तो हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालेंगे। और फिर आधा कप यहाँ पे हम दही ले रहे हैं, सादा दही आपको लेना है। फिर इसमें डालेंगे हम दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा लहसुन डालेंगे और छोटा टुकड़ा अदरक का डाल देंगे आ, जो है। और आप इसमें चाहे तो नमक डाल करके भी पीस सकते हैं, नहीं तो आप बाद में इसमें ऐड कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बिल्कुल बारीक हमें इसे पीस लेना है, एकदम अच्छे से इसका पेस्ट तैयार हो चुका है। हम इसे एक बड़े बाउल में हम निकाल लेंगे और बाकी का भी हमने इसी तरह से इसे थोड़ा-थोड़ा करके बिल्कुल बारीक अच्छे से हमने पीस लिया है। और फिर जार में भी हमने थोड़ा सा पानी डाल करके अच्छे से उसे साफ़ कर लिया, क्योंकि ये चावल था थोड़ा चिपकी, बहुत ही चिपक रहा था ये। और इसके बाद हम इसे थोड़ा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारा जो बाउल है ये छोटा पड़ गया, तो हमने दूसरे में इसे ट्रांसफ़र कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। फिर हम इसमें जो है डालेंगे एक चम्मच हम यहाँ पे साबुत ज़ीरा डाल देंगे और एक चम्मच यहाँ पे हम नमक डालेंगे। तो हमने थोड़ा ही नमक डाला है और थोड़ा नमक हम ऊपर से मसाले डालेंगे। और फिर इसमें हम डालेंगे चार चम्मच सूजी। तो ये पके हुए चावल हैं तो ये काफ़ी हल्का होता है, तो इसमें बाइंडिंग लाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा सूजी भी डालेंगे। और सूजी और बेसन दोनों ही हमने इसमें डाला हुआ है और इसे पंद्रह मिनट का हम रेस्ट देंगे। और ये देखिए पंद्रह मिनट के बाद ये बहुत ही अच्छे से ये हो गया है, अभी बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा खाने वाला मीठा सोडा। तो दो पिंच के करीब आपको इसमें डालना है और इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर देना है। फिर हम लेंगे एक बर्तन, आप कोई थाली ले लें या फिर टिन, केक टिन हो आप उसे ले लें, नहीं तो अगर आप चाहें तो इसका इडली भी बना सकते हैं, इडली मेकर है तो आप उसमें भी इसे जो है उस मोल्ड में डाल करके आपको स्टीम कर लेना है। तो बहुत ही अच्छा ये बनता है। यहाँ पे देखिए हमने पानी रख दिया था गर्म होने के लिए इस तरह से स्टैंड रख के, और अब इसे हम इसमें रख देंगे और इसे हमें पंद्रह से बीस मिनट अच्छे से स्टीम कर लेना है। और बाकी का भी हमने रख दिया है इसी तरह से, ये देख सकते हैं आप, इसी तरह से हम इसे भी रख देंगे। तो 15-20 मिनट तक हमें इसे अच्छे से स्टीम होने देना है। और अब ये जो है बहुत ही अच्छे से ये पक चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं और इसे थोड़ा हम ठंडा कर लेंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा फिर ये देख सकते हैं ये बिल्कुल से अब अच्छे से ठंडा हो चुका है। और चाकू की हेल्प से हम इसके किनारों को इस तरह से निकाल देंगे और बहुत ही आराम से ये बर्तन से निकल भी आता है। तो आप इसे अपने मनचाहे आकार में इसे आप काट सकते हैं, आप इसके छोटे-छोटे पीस काट सकते हैं या आप बड़ा पीस भी इसका काट सकते हैं। तो हमने दोनों को ही इस तरह से डीमोल्ड कर लिया है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया और एकदम स्पंजी बना हुआ है। अब हम इसको जो है छोटे-छोटे पीस में कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप इसे सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं या शाम के टाइम आप चाय के साथ इसे बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाना भी बिल्कुल इजी है। बहुत ही कम सामान से, एकदम घर के ही सामान से ये बहुत ही अच्छे से बन जाता है। ये देखिए, ये देख सकते हैं, ये देखिए कितना बढ़िया एकदम सॉफ्ट मुलायम मुलायम ये बना हुआ है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो हमने तेल रखा था गरम होने के लिए, हम इसमें राई के दाना डालेंगे, फिर डालेंगे सफ़ेद तिल और हरी मिर्च हम इसमें डाल देंगे। फिर हम इसमें इन सबको कटे हुए जो पीस हमने रखे हैं इसे हम इसमें डाल देंगे और इसे हम अच्छे से चला लेंगे। तो हमें अच्छे से इसे चलाते रहना है उलट पलट करके और थोड़ा सा फिर हम इसमें नमक डाल देते हैं। तो हमें नमक थोड़ा कम लग रहा था तो हमने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया है। और अब हम इसमें डालेंगे सांभर मसाला। तो अगर आपके पास सांभर मसाला नहीं है तो आप इसके इसके ऊपर से आप मैगी मसाला डाल दीजिए, लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिए, चाट मसाला डाल दें, तो ये सब मसालों से भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। वरना ये फ्राई होने के बाद बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपके पास सांभर मसाला नहीं है तो आप सिंपल इसे फ्राई कर सकते हैं और आपके पास जो भी मसाले किचन में बेसिक मसाले होते हैं आप उसमें डालिए, बहुत ही टेस्टी बनता है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो चुका और ये कलर देखिए कितना अच्छा आया हुआ है। तो फ्रेंड्स अगर आप एक बार इसे बनाएंगे ना तो यकीन मानिए आप जो है जानबूझ के चावल बचाएंगे और यही नाश्ते में आप ज़रूर बनाएंगे। ये देख सकते हैं देखने में बहुत ही बढ़िया है और ये देखिए कितना स्पंजी, कितना फ्लफ़ी दिख रहा है। ये देखिए अंदर से भी बहुत ही अच्छे से पका हुआ है। तो आप इसे ग्रीन चटनी या टमाटो सॉस के साथ खाइए, बहुत अच्छा लगता है, बच्चों को भी बहुत ही पसंद आता है।